Hello everyone, this is Harsha, welcome to my channel CryptoHindi. So I guess आज वीडियो में हम Week7 of our airdrop Grinding challenge करेंगे। सो आज वीडियो में मल्टीपल थिंग्स करेंगे। zksync era में एक ही फंड्स को यूज करके थ्री प्रोजेक्ट्स को ग्राइंड करेंगे एयरड्रॉप को निंजा टेक्निक के थ्रू, एंड लेयर जीरो में फोर ब्रिजेस को यूज करेंगे, two new dApp, two new destination chains को एक्टिवेट करेंगे। सो, सारा डिटेल्स इस वीडियो में रहेगा। सो वीडियो जरूर एंड तक देखना। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, एंड जो भी डाउट्स क्लैरिफिकेशन है कमेंट्स करना, मेंशन करना। सो इस वीडियो का लाइक टाइम जो है फाइव हंड्रेड लाइक, सो अभी कभी वीडियो लाइक बटन के ऊपर क्लिक करना। So let's begin the video guys. So guys first thing, हमारा जो वैलेट है इसमें थोड़ा स्टार्टिंग में फर्स्ट वीक में हमने थोड़ा इथेरियम पॉलीगॉन से आर्बिट्रम में ब्रिज किया था, सो उसमें कुछ प्रॉब्लम आया था। सो मैंने मेटामास्क को यूज किया था। अगर आप देखा तो मेरे एक्चुअल इथेरियम के अलावा मुझे हेच इथेरियम, Hop Bridge का इथेरियम जो है वो मुझे क्रेडिट हुआ। सो, ये थोड़ा सिचुएशन है। सो मेटामास्क में जो ब्रिज किया, बहुत सारा फ्यू यूजर्स को ये आया होगा, फ्यू यूजर्स को करेक्ट इथेरियम आया होगा। सो, अगर आपको भी हेच इथेरियम आया तो आपको क्या करना आज वीडियो में बता दूंगा। उसको एक्चुअल इथेरियम में कन्वर्ट करने के लिए हमको थोड़ा गैस फी चाहिए ऑन आर्बिट्रम। सो हमारा वैलेट कॉपी करेंगे, बाइनेंस जाएंगे एंड थोड़ा maybe around two point five dollars worth of Ethereum को मैं डिपॉजिट करूंगा to our airdrop grinding wallet. So just click on withdraw, confirm कीजिए। वन से वो कंप्लीट होते विद इन फ्यू सेकंड्स हमारा वैलेट में फंड जो है ऐड हो जाएगा। देख सकते हैं हमारा फंड जो है ऐड हो गया। सो अभी इसको ऐसे रख देंगे। अब फर्स्ट zksync era का कंप्लीट करेंगे, उसके बाद इस इथेरियम को क्या करेंगे एंड आज का लेयर जीरो ग्राइंडिंग भी करेंगे। So first let go to the zksync era task. So आज की वीडियो वेरी स्पेशल है। सो इसमें एक ही फंड्स यूज करके हमारा निंजा टेक्निक यूज करके थ्री डैप्स को और थ्री एयर ड्रॉप्स को हम ग्राइंड करेंगे। सो फर्स्ट थिंग, हम मैं पूल में लास्ट टाइम हमने टोकन स्टेक किया था बूस्टेड पूल में, माई पोजीशन में जाके आप देख सकते हैं मैनेज में। सो, इसमें क्या हुआ था, हमारा जो इथेरियम पूल में स्टेक किया था वो कंक्लूड हो गया था आफ्टर फाइव डेज एंड उसका ऑटोमेटिकली फंड जो है यूएसडीसी पूल में चले गया इनटू नंबर ट्वेंटी फोर। सो हमारा इथेरियम जो है यूएसडीसी में कन्वर्ट हुआ एंड कुछ यूजर्स को वो भी नहीं मिल रहा था, यूएसडीसी था, यूएसडी पूल्स में डालने के लिए बोला था मैं। सो, आपके हिसाब से जो जितना भी है उसको हम सारा फंड्स को वापस इथेरियम में कन्वर्ट करना होगा। सो, मैं यूएसडीसी विड्रॉ करूंगा, अनस्टेक करूंगा एंड इसमें फोर टू फाइव ट्रांजेक्शन आएगा। That is good thing. हम zksync era में सम ट्रांजेक्शन जनरेट कर रहा है, जेन्युइन ट्रांजेक्शन एक ही दिन में। So that is a good sign, हमको zksync era में भी एडवांटेज मिल जाएगा। सो देख सकते हैं फोर ट्रांजेक्शन के बाद हमारे वैलेट में यूएसडीसी आ गया। अभी स्वैप में जाके सारा यूएसडीसी जो है वापस इथेरियम को स्वैप करेंगे। सो इथेरियम सेलेक्ट कीजिए, मैक्सिमम हम इथेरियम को स्वैप कर लेंगे हमारा वन फोर्टी सेवन डॉलर्स को। आ, उससे पहले अगर आप चाहिए तो सिंक स्वैप और दूसरा डैप में जाके देख सकते हैं किसमें ज़्यादा इथेरियम आपको मिल रहा उस डैप को यूज़ कीजिए। मैव में मुझे ज़्यादा इथेरियम मिल रहा है इसलिए मैंने मैव को यूज़ किया। तो कंफर्म कीजिए, मेटामास्क ट्रांजेक्शन कंप्लीट होते हैं हमको इथीरियम मिल जाएगा। सो, अब डन कीजिए। अभी आज की वीडियो में हम नई न्यू डैप को ट्राई करेंगे zksync era में which is X bank. So X bank जो है अभी अभी लॉन्च हुआ है, इसमें वन मंथ हुआ है I think. सो इसमें हम क्यों ट्राई कर रहा है, सो इसमें ये एक मनी मार्केट प्रोटोकॉल है, इसमें मतलब इथीरियम डिपॉजिट करके हम दूसरा टोकन लाइक यूएसडीसी को बोरो कर सकते हैं। एंड ओवर दैट इसको हम इसलिए ट्राई कर रहा है कि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का ESXB टोकन को हम फार्म कर सकते हैं टिल थर्टी सितंबर। मतलब this is opportunity to get X bank का टोकन भी। सो XBank का टोकन भी हम फार्म कर सकते हैं। अभी इसमें एडवांटेज क्या है, अगर आप इसमें लिक्विडिटी स्टेक या बोरो कर रहा तो आपको E X E S X B token as a reward मिलेगा। एंड ऑन थर्टी सितंबर आपका E S X B token का वैलेट को बैलेंस को स्नैपशॉट लेके प्रोजेक्ट उसका गवर्नेंस टोकन्स आपको एयर ड्रॉप करेगा। So that is one advantage. Second advantage, so इसमें एक प्रिडिक्शन है कि potential zksync airdrop. So अगर airdrop कंफर्म, अभी तक zksync era का airdrop कोई भी कंफर्म नहीं है, अगर इसका airdrop आया तो एंड zksync era जो है कुछ just like Arbitrum and Optimism dApps को कुछ टोकन एलोकेशन दिया तो वो टोकन एलोकेशन में भी 40% शेयर जो है हम वो E S X B holders को देगा करके प्रोजेक्ट ने कंफर्म किया। सो, अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, बट अगर zksync era कुछ portion of tokens X bank को दिया तो उस पोर्शन ऑफ टोकन्स में 40% जो है E S X B tokens holders को ही जाएगा। So which means this token has two potential airdrops. So अभी स्टार्ट करते हैं। एंड ओवर दैट ये न्यू डैप है guys, remember that. So new dApp में ट्राई करो तो आपका फंड्स रिस्क में होगा। एंड एक ये सारा जो भी आप कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्लॉइट होने का चांसेस है, आपका फंड लूज होने का चांसेस है, वो आपको माइंड में रखते हुए कितना आप लूज कर सकते हो उतना फंड ही इन्वेस्टमेंट करना। एंड इसका अगर आप देखा तो मैंने ट्विटर में देखा, इसका दो ब्लॉकचेन्स में अवेलेबल है, स्टार्कनेट एंड zksync era. एंड इसका फॉलोअर्स देख सकते हैं, ऑफिशियल स्टार्कनेट इसको फॉलो कर रहा है एंड ऑफिशियल स्टार्कवेयर भी इसको फॉलो कर रहा है, which means it's a potentially decent project. So let's start guys, X bank का ग्राइंडिंग करते हैं। सो इसमें जाके वैलेट कनेक्ट करेंगे zksync era मेननेट में। उसके बाद देख सकते हैं हमारा वैलेट बैलेंस जीरो। इसके बाद इथीरियम सेक्शन में क्लिक कीजिए ऑन डिपॉजिट सेक्शन में, इसमें हम 0.08 इथीरियम को डिपॉजिट करेंगे। मेटामास्क में कंफर्म कीजिए एंड विद इन फ्यू सेकेंड्स हमारा डिपॉजिट हो जाएगा। एंड इधर देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन रिवॉर्ड पर डे जो है 1408 X E S X B token हम फार्म कर सकते हैं। एंड थोड़ी देर बाद ऊपर स्क्रॉल किया तो आप देख सकते हैं one fifty dollars approximately worth of token हमने स्टेक किया। एंड अभी इसको कोलैटरल का एनेबल करना है। सो इसमें कोलैटरल का ऑप्शन है ना टॉगल, उसको क्लिक कीजिए, मेटामास्क पॉपअप आएगा। देख सकते हैं हमारा डिपॉजिट के ऊपर हमको 1408 E S X B tokens per day मिल रहा है, बट ये इतना कितना एक्यूरेट है मुझे नहीं पता। वन डे के बाद मैं मेरा एक्चुअल अर्निंग जो है स्क्रीनशॉट में ट्विटर में पोस्ट करूंगा, मुझे ट्विटर में फॉलो करना है ताकि आपको टाइम टू टाइम अपडेट्स मिल जाएगा।
सो, इसको कोलैटरल एनेबल कीजिए, मेटामास्क कंफर्म कीजिए and with in few seconds इसको राइट साइड में यूएसडीसी इधर कोलैटरल टिक हो गया ना, अभी यूएसडीसी को हम बोरो कर सकते हैं। सो, इसके ऊपर क्लिक कीजिए, क्लिक ऑन सेफ मैक्स, हमको 98.6 यूएसडीसी बोरो कर सकते हैं। एंड राइट साइड में देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन रिवॉर्ड जो है 3168 ESXB पर डे हम अर्न कर सकते हैं ऑन दिस बोरो। मतलब हम almost four thousand, almost five thousand ESXB tokens per day farm कर सकते हैं। बट ये कितना एक्यूरेट है नहीं पता, वन डे के बाद आपको पता चल जाएगा, मैंने ट्विटर फॉलो किया था। सो उसके बाद हम इसमें बोरो बटन के ऊपर क्लिक कीजिए, मेटामास्क पॉपअप आएगा एंड वंस कंफर्म करते ही इसका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। देख सकते हैं हमारा डिपॉजिट एंड बोरो माइनस हो गया, हमारा नेटवर्थ जो है फाइव फिफ्टी डॉलर्स के पास आ गया एंड हमारा नेट इंटरेस्ट जो है 2.2% हमको देना होगा, which is around 3.3 dollars annually. So annually है, हम सितंबर थर्टी तक ही कर रहे हैं। सो इसका मतलब मे बी हम वन डॉलर से भी कम फीस इसमें पे करेंगे। सो नथिंग टू वरी। आपको एक चीज ध्यान रखते रखना होगा, इथेरियम का अगर प्राइस थोड़ा नीचे आ रहा तो you have to remove and adjust that. So मैं ट्विटर में अपडेट करने के लिए ट्राई करूंगा एनी how. सो अभी हमारे पास टोकन्स आ गया एंड देख सकते हैं लिक्विडिटी ऐड हो गया एंड ऊपर आपको रिवॉर्ड सेक्शन में जाके डेली आप चेक कर सकते हैं कितना ESXB tokens आप फार्म किया। देख सकते हैं अभी के लिए मुझे point zero one ESXB tokens farm हो गया। सो, अभी इसको हम निंजा टेक्निक्स के थ्रू अदर ग्राइंडिंग भी करेंगे। सो मैव पोल में आएंगे। सो मैव में आके अभी हमारे पास कितना है, 98 यूएसडीसी हमने बोरो किया, उसको हम मेव में डिपॉजिट करके मेव का टोकन भी ग्राइंड करेंगे। सो, एक ही शॉट में हमको ये भी रिवॉर्ड मिलेगा। So let's go to boosted pool. इसमें आपको यूएसडीसी पूल अवेलेबल है अभी। सो, इसको क्लिक कर ले करके इसमें यूएसडीसी में मैक्सिमम कीजिए एंड मैक्सिमम नहीं आए तो नीचे कितना अमाउंट दिखा रहा है 89। सो 89 डाल के ऐड लिक्विडिटी क्लिक कीजिए एंड मेटामास्क ट्रांजैक्शन कंप्लीट कीजिए, अप्रूव करके दो तीन ट्रांजैक्शन है उसको कंप्लीट कीजिए। उसके बाद हमारा टोकन जो है मेव में भी डिपॉजिट हो जाएगा एंड मेव ने भी सीजन वन रिवॉर्ड्स अनाउंस किया, जो भी यूजर बूस्टेड पूल या नॉर्मल पूल में टोकन स्टेक करता है उसको भी रिवॉर्ड आ सकता है। इसका मतलब हम सेम टोकन्स को XBank में डिपॉजिट किया, XBank में अराउंड फोर और five thousand ESXB tokens per day earn कर रहा है, उसमें जो टोकन्स आया उसको मेव में डिपॉजिट किया एंड मेव का टोकन्स भी ग्राइंड कर रहा है। एंड ओवरऑल हम दोनों जो है zksync era में लिक्विडिटी ऐड कर रहा है एंड इनडायरेक्टली हम zksync era tokens को भी ग्राइंड कर रहा है। And over that XBank का जो भी पोटेंशियल zksync era का शेयर है 40% का, वो भी हम अर्न कर रहा है। So it's a hell lot of combination of ninja technique. So ninja technique overkill बोल सकते हैं इसको। सो अभी देख सकते हैं हमारा पोजीशन में जाके मैनेज में देखा तो हमारा टोकन जो है सारा दिख रहा है। सो, इसका भी इंटरेस्ट हमको 125% मिल रहा है। सो, हमारा जो 1% इंटरेस्ट उधर हमने दे रहा है वो इधर हमको बैलेंस हो जाएगा।
सो, अभी हो गया हम zksync era का निंजा ओवरकिल Grinding. सो देख सकते हैं वैलेट में अराउंड 8 टू 10 ट्रांजैक्शंस हमने किया on zksync era, which is very good thing. And zksync era airdrop में भी हमको पोटेंशियल airdrop जो है साइज इंक्रीज हो जाएगा। सो, अभी जाएंगे वापस जाके हमारा हेच ईथ का इश्यूज को सॉर्ट करेंगे। सो, जाके Hop Bridge में जाके वैलेट कनेक्ट करेंगे। आपके पास अगर एक्चुअल इथेरियम आर्बिट्रम में आ गया तो आपको ये स्टेप करने का जरूरत नहीं है। आ, कुछ यूजर्स को हेच ईथ आया होगा, सो उसके लिए ये। सो कन्वर्ट में जाके इथेरियम को इधर हेच इथेरियम को रैप्ड इथेरियम में कन्वर्ट करना होगा। मैक्सिमम कितना भी है उसको अप्रूव कीजिए। आर्बिट्रम जो है हमारा वैलेट में ऐड हो गया। उसके बाद अप्रूव करके मैक्सिमम अमाउंट एंटर करके नेक्स्ट कीजिए एंड विद इन फ्यू सेकंड्स हमारा कन्वर्ट ऑप्शन आ जाएगा। कन्वर्ट के ऊपर क्लिक करके ट्रांजैक्शन कंप्लीट कीजिए एंड वंस वो कंप्लीट होते हैं हमको रैप्ड इथेरियम आ जाएगा। सो अभी हमको मेटामास्क में जाके पोर्टफोलियो आइकन में क्लिक करके इस रैप्ड इथेरियम को एक्चुअल इथेरियम में यूजिंग स्वैप ऑप्शन स्वैप करेंगे। सो इसमें रैप्ड इथेरियम सेलेक्ट करेंगे, नॉर्मल इथेरियम मैक्सिमम सेलेक्ट करके स्वैप कीजिए। इसमें हम मेटामास्क स्वैप को भी आज की वीडियो में यूज किया एंड देख सकते हैं हमारा इथेरियम में मैक्सिमम इथेरियम जो है अभी आर्बिट्रम में एक्चुअल टोकन्स में आ गया। सो अभी हम लेफ्ट साइड में ब्रिज में जाएंगे, आर्बिट्रम टू ऑप्टिमिज्म थोड़ा इथेरियम को ब्रिज करेंगे, may be point double zero seven which is around thirteen dollars. So उसको ब्रिज करेंगे। इसमें फिर से Hop Bridge यूज करा, मैंने चेक किया, इस बार हमको इथेरियम ही मिलेगा। सो इसमें सबमिट ट्रांजैक्शन के ऊपर क्लिक कीजिए एंड हम मेटामास्क में बोथ ब्रिज एंड स्वैप दोनों यूज किया फॉर दिस वीक। सो देख सकते हैं ऑप्टिमिज्म इधर स्विच नेटवर्क के ऊपर क्लिक करके ऑप्टिमिज्म भी मेटामास्क में ऐड कर सकते हैं। सो अभी दोनों चेन्स में हमको टोकन्स आ गया। अभी वापस जाएंगे हमारा Layerzero Grinding के लिए। लास्ट टाइम हम हार्मोनी में ब्रिज किया था टोकन्स, हार्मोनी ब्रिज में जाके अब वापस उस टोकन्स को बाइनेंस में लेकर आएंगे। स्विच नेटवर्क में क्लिक किया तो हमको रॉन्ग नेटवर्क दिखा रहा था, सो मैं चेन लिस्ट में जाके हम आर्बिट्रम वन को ऐड करेंगे इधर। So sorry Harmony one, so Harmony search कीजिए, हार्मोनी में शार्ड जीरो जो है उसको सेलेक्ट करना होगा, add to MetaMask. Once MetaMask में ऐड होने के बाद वापस आपको जाना होगा हार्मोनी ब्रिज एंड इसमें हार्मोनी से बाइनेंस स्मार्ट चेन को ब्रिज करेंगे। सेलेक्ट टोकन में यूएसडीटी सेलेक्ट कीजिए एंड इधर मैक्सिमम सेलेक्ट करके इधर यूज माई एड्रेस के ऊपर क्लिक कीजिए, नहीं तो एरर आएगा। उसके बाद continue, yes I continue and इधर फिर से कंटिन्यू क्लिक करके मेटामास्क ट्रांजैक्शन कंप्लीट कीजिए एंड वंस वो कंप्लीट करते ही हमारा ब्रिज जो है सक्सेस हो जाएगा। देख सकते हैं दूसरा ट्रांजैक्शन है उसको भी कंप्लीट कीजिए and within few seconds transaction हो जाएगा। लास्ट ट्रांजैक्शन देख सकते हैं it is on layer zero. So हमारा हार्मोनी चेन में रिवर्स ब्रिज भी हो गया। So now move on, let's go to the Stargate Finance. Target Finance में हमने जो बाइनेंस स्मार्ट चेन है उसको सेलेक्ट करेंगे, यूएसडीटी को हम आर्बिट्रम में सेंड करेंगे। सो अभी तक हम आर्बिट्रम चेन को एक्टिवेट नहीं किया लेयर जीरो में, आज करेंगे। सो यूएसडीटी को मैक्सिमम टोकन्स को आर्बिट्रम में सेंड करेंगे, ट्रांसफर क्लिक करके कंफर्म कीजिए, मेटामास्क ट्रांजैक्शन कंप्लीट करते हैं हमको टोकन जो है बाइनेंस स्मार्ट चेन पे आर्बिट्रम में हो जाएगा। सो अभी अब्राकादब्रा मनी में जाएंगे, हम फैंटम चेन से हमारा फैंटम में मीम टोकन है उसको हम ऑप्टिमिज्म चेन में सेंड करेंगे। सो इसमें फिर से हम ऑप्टिमिज्म को भी एक्टिवेट कर रहा on layer zero destination chain.
सो मैक्सिमम सेलेक्ट कीजिए, बीम के ऊपर क्लिक कीजिए, मेटामास्क ट्रांजैक्शन कंप्लीट कीजिए। वंस कंप्लीट करते ही हमारा ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। एंड हमने थ्री ब्रिजेस यूज किया ऑलरेडी लेयर जीरो का, एंड फोर्थ ब्रिज जो है डीफाई किंगडम, इसमें आके इन्वेंट्री में जाके थ्री गोल्ड टोकन्स को हम DFK गोल्ड को ब्रिज करेंगे। इधर ब्रिज आइटम्स के ऊपर क्लिक कीजिए, मेटामास्क ट्रांजैक्शन कंप्लीट कीजिए and once that is done हम फोर ब्रिजेस को यूज किया, two new chains Arbitrum and Optimism को एक्टिवेट किया on layer zero. So huge thing. So आप देख सकते हैं वैलेट में at the end of the day four fifty dollars बचा है, विच मीन्स हम फाइव टू सिक्स डॉलर स्पेंड किया क्योंकि हम बहुत सारा गैस फी स्पेंड किया एंड ऑलमोस्ट 25 ट्रांजेक्शन किया। एंड हमारा वैलेट जो है ऐसा दिखेगा थोड़ा, मेवरिक में 98 टोकन्स है, 98 डॉलर्स वर्थ ऑफ टोकन, XBank में 150 टोकन स्टेक्ड है, 98 टोकन बोरोड है एंड 0.22 ESXB ऑलरेडी फार्म्ड है। So very good sign. So इसके बाद हम ट्रांजैक्शन में देखा तो ऑलमोस्ट 25 ट्रांजैक्शन हमने वैलेट में किया and this is also good sign. So बस इतना ही गाइस आज का video all about week seven of airdrop grinding. ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम आते हो चैनल को सब्सक्राइब करना। इस type of airdrop grinding weekly challenge कैसा है आपको कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली फीडबैक देना। So that's all guys, thanks for watching, जय हिंद।